न्यूज नाइट में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और अब बात करेंगे संसद की सुरक्षा को लेकर मची सियासत को। और संसद की सुरक्षा के मामले पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बेतुके बयान पर भाजपा हमलावर है। भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने राहुल गांधी को घेरते हुए कहा कि संसद की सुरक्षा मामले पर बेहद गंभीर है और इसके पीछे बेरोजगारी को वजह बताना तर्कहीन है। वहीं लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने सभी सांसदों को पत्र लिखकर कहा कि संसद परिसर की सुरक्षा संसद का क्षेत्राधिकार है और इस पर सियासत करना दुर्भाग्यपूर्ण है।
संसद की सुरक्षा जैसे गंभीर मुद्दे पर भी ओछी सियासत किए जाने को लेकर आरोप प्रत्यारोप तेज हो गए हैं। बीजेपी की तरफ से कहा गया है कि संसद की सुरक्षा में चूक की यह कोई पहली घटना नहीं है, लेकिन कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दल जिस तरह से आरोपियों को सुरक्षा कवच दे रहे हैं और उनके अपराध को जायज ठहराने की कोशिश कर रहे हैं, उससे राहुल गांधी, कांग्रेस पार्टी और विपक्ष की मंशा पर सवाल खड़े होते हैं। बीजेपी ने पूछा कि आखिर क्या वजह है कि कांग्रेस हमेशा देश विरोधी तत्वों के साथ खड़ी नजर आती है। 13 दिसंबर 2001 की घटना के समय वो अफजल गुरु के साथ खड़ी थी और 13 दिसंबर 2023 की घटना में भी आरोपियों के साथ खड़ी होकर उनका बचाव कर रही है।
राहुल गांधी जी, आपको हुआ क्या है? किस स्तर पर आप चले गए हैं? मतलब आप तीन चुनाव क्या हारे, आप इस प्रकार के तर्क और कुतर्क देंगे एक ऐसी घटना पर जिसका केवल एक ही मकसद था कि पार्लियामेंट को, देश के सर्वोच्च लोकतंत्र के मंदिर को किसी प्रकार से आतंकित किया जाए, और उसको भी जायज ठहराने का काम आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से हो रहा है।
दरअसल संसद की सुरक्षा को कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बेरोजगारी और महंगाई से जोड़ दिया, तो लोकसभा अध्यक्ष के बयान और उच्च स्तरीय जांच की कार्रवाई के बावजूद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे अब भी संसद में गृह मंत्री अमित शाह के वक्तव्य की मांग की रट लगाए हैं।
सुरक्षा सुरक्षा ब्रीच हुई है वो वो है, बट इसके पीछे कारण बेरोजगारी है और महंगाई है।
दरअसल संसद की सुरक्षा में चूक का यह कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले अब तक अलग-अलग समय पर सुरक्षा में चूक हुई है। 7 नवंबर 1966 को गोहत्या पर प्रतिबंध लगाने की मांग को लेकर संसद के बाहर जुटी साधु संतों की भीड़ पर गोलियां चलाई गई थी। 11 अप्रैल 1974 को दो पिस्तौल और बम जैसी सामग्री लेकर कुछ लोग संसद भवन के भीतर घुस गए थे। वहीं 26 जुलाई 1974 को एक व्यक्ति खंजर के साथ संसद की दर्शक दीर्घा में घुसा था। 26 नवंबर 1974 को एक व्यक्ति ने विस्फोटकों के साथ संसद भवन में प्रवेश की कोशिश की। 5 मई 1974 को एक आगंतुक विजिटर गैलरी से लोकसभा कक्ष में कूद गया और नारे लगाने की कोशिश की। वहीं 4 अगस्त उन्नीस को एक व्यक्ति विजिटर गैलरी से नीचे लोकसभा कक्ष में कूद गया और नारेबाजी की, जबकि दूसरे ने विजिटर गैलरी से ही नारे लगाए। 13 दिसंबर 2001 को पाकिस्तान पोषित आतंकियों का हमला हुआ, नौ लोग मारे गए, लेकिन सुरक्षा कर्मियों ने जान की बाजी लगाकर उन्हें संसद भवन के भीतर प्रवेश करने से रोक दिया। यह संसद की सुरक्षा की चूक की बानगी भर है, इसकी फहरिस्त लंबी है। लेकिन तब ऐसे किसी भी मौके पर न तो रोजगार, महँगाई और किसी और मुद्दे से संसद की सुरक्षा को जोड़ने की कोशिश की गई और न ही तत्कालीन विपक्ष ने इस पर सियासी बढ़त हासिल करने की कोशिश की थी। इस बीच लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने सभी सांसदों को पत्र लिखकर 13 दिसंबर को घटी घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। उन्होंने लिखा कि घटना की जांच के लिए उच्च स्तरीय जांच कमेटी बनाई गई है और उसकी रिपोर्ट को सदन के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। उन्होंने लिखा कि पूर्व में भी ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं और कुछ मामलों में तो संसद सदस्य भी मिर्च का स्प्रे लेकर संसद पहुंचे हैं। पत्र में उन्होंने लिखा कि संसद परिसर की सुरक्षा संसद के क्षेत्राधिकार का विषय है और हाई पावर्ड कमेटी संसद में सुरक्षा के विभिन्न पहलुओं की समीक्षा करेगी। उन्होंने लिखा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि कुछ लोग सांसदों के निलंबन को संसद में हुई घटना से जोड़ रहे हैं। वहीं इस पूरे मामले पर बीजेपी नेता सुवेंदु अधिकारी ने टीएमसी पर खुला आरोप लगाया है कि यह घटना सोची समझी साजिश है और मुख्य साजिशकर्ता कहा जाने वाला ललित झा टीएमसी का प्रमुख कार्यकर्ता है। इस बीच मामले में एक और आरोपी महेश कुमावत को गिरफ्तार कर दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे सात दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया। संसद की उच्च स्तरीय कमेटी की जांच के अलावा दिल्ली पुलिस की भी जांच जारी है और मामले में रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। Bureau report, DD news.